सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स इन्फिनिक्स और रेडमी की तरफ से। रेडमी का 9 Prime जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है दस हज़ार का, दूसरी तरफ है इन्फिनिक्स का Smart 4 Plus जो आपको मिल जाएगा सिर्फ आठ हज़ार में। तो दोनों में दो हज़ार का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं, अगर आप दस हज़ार खर्च करते हैं Redmi 9 Prime पे तो इसके साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं इसमें आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक दिया गया है ये simple transparent back cover, soft case है ये। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके अंदर आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो टाइप सी केबल इसके अंदर आपको मिल जाती है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में छोटा सा चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, फास्ट चार्जर आपको इसके साथ नहीं दिया गया, अगर होता तो काफ़ी अच्छा रहता। लेकिन ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो आप मार्केट से ख़रीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये सारा सामान आपको मिलता है दस हज़ार में रेडमी के 9 Prime के साथ। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं, फास्ट चार्जर की मुझे कमी लगी। चलिए देखते हैं अगर आप दो हज़ार और कम खर्च करते हैं इन्फिनिक्स पे तो उसके साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं इसमें आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं, पैकेट में है एक सिम इजेक्टर टूल, एक रखा हुआ मिल जाता है स्क्रीन गार्ड और एक मिलता है आपको हार्ड प्लास्टिक का कवर, जिसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। इसके बाद दी गई है ये डेटा केबल, इसकी भी लेंथ और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, लेकिन इसके साथ आपको USB to micro USB cable मिलती है। अगर इसके साथ टाइप सी केबल होती तो बहुत अच्छा रहता। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में उसी तरीके के लुक में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट वही मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो इसके साथ भी आपको सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर दिया गया है। इसके साथ भी आपको फास्ट चार्जर नहीं मिलता क्योंकि कीमत काफ़ी कम है, सिर्फ आठ हज़ार। अब ये सारा सामान आपको मिलता है इन्फिनिक्स के Smart 4 Plus के साथ आठ हज़ार में। दोस्तों देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह इसमें सही ही हैं, क्योंकि इसकी कीमत दो हज़ार कम है, तो एक आपको टाइप सी केबल का ही फ़र्क मिलता है। Redmi 9 Prime में दो चीज़ें ज़्यादा अच्छी हैं, एक तो टाइप सी केबल है, दूसरा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। लेकिन दोस्तों कीमत भी उसकी दो हज़ार ज़्यादा है और ये दो हज़ार सस्ता है, तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह इस चीज़ में सही हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो रेडमी के 9 Prime में आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है और इन्फिनिक्स के Smart 4 Plus में आपको सॉफ्ट प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है। दोनों मोबाइल्स में आपको डबल कलर का इफेक्ट दिया गया है बैक पैनल पे। इन्फिनिक्स में आपको ऊपर से लाइट, नीचे से डार्क इफेक्ट मिलता है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के 9 Prime में आपको ऊपर से ब्लू और नीचे से पर्पल कलर का इफेक्ट दिया गया है, जो बहुत अच्छा लगता है। तो डिज़ाइन के अंदर दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बाकी बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो इन्फिनिक्स के Smart 4 Plus में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दिया गया है डेप्थ सेंसर। इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको मिल जाता है बैक पैनल पे।
ये चीज़ काफ़ी अच्छी है, कीमत कम है, फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल मिलती है। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी। वहीं दूसरी तरफ Redmi के 9 Prime में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का। इसका फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें भी आपको दिया गया है बैक पैनल पे। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस वैसे दोनों मोबाइल्स में अपनी जगह आपको बहुत अच्छी ही मिलती है, लेकिन ज़्यादा बढ़िया कैमरा Redmi के 9 Prime का ही है। कैमरे के अंदर Redmi 9 Prime ज़्यादा बढ़िया है Infinix के Smart 4 Plus से। बाकी आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेट्स को देखते हुए मुझे दोनों ही मोबाइल्स का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Redmi के 9 Prime में आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.5 इंचेस का और Infinix के Smart 4 Plus में आपको डिस्प्ले दी गई है 6.8 इंचेस की। तो तकरीबन 7 इंच के आसपास डिस्प्ले मिल जाती है आपको Infinix में। डिस्प्ले साइज़ में और ज़्यादा बड़ा है Infinix। Redmi के 9 Prime में आपको I P S full H D plus display मिलती है, Infinix में I P S H D plus display दी गई है। अब दोस्तों बात करें यूजर इंटरफेस के बारे में तो यूजर इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। Redmi के 9 Prime में आप इसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं, होम स्क्रीन पे ही सारी ऐप्स दी गई हैं। वहीं दूसरी तरफ Infinix में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। यूजर इंटरफेस के अंदर मुझे ये दोनों मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे, बस ये आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिस्प्ले के अंदर जो आपको डिज़ाइन मिलता है दोनों में वो आपको नॉच वाला दिया गया है, एक जैसा डिज़ाइन है। और अगर आप डिस्प्ले में एजिस बेजल्स देखेंगे तो वो भी दोनों में लगभग बराबर दिए गए हैं। क्वालिटी भी दोनों मोबाइल्स में वैसे तो फ़र्क है दोस्तों। Infinix में आपको एच डी प्लस की डिस्प्ले दी गई है, लेकिन अगर आप कलर्स देखेंगे डिस्प्ले के तो वो दोनों ही डिस्प्ले के अंदर आपको बहुत अच्छे मिल जाते हैं। तो Redmi 9 Prime में ये खूबी है, इसके अंदर आपको फुल एच डी प्लस display दी गई है और Infinix के अंदर आपको ये खूबी मिल जाती है कम कीमत में ज़्यादा बड़े साइज़ की डिस्प्ले है अच्छी क्वालिटी के साथ। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिलती है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये खूबी दोनों में मिल जाती है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, mic, headphone jack दिया गया है। स्पीकर आपको Redmi के 9 Prime में नीचे की तरफ मिलता है। Infinix के Smart 4 Plus में जो आपको कॉलिंग का स्पीकर दिया गया है वही इसका मेन स्पीकर भी है। तो इस चीज़ का फ़र्क है इन दोनों में। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में वॉल्यूम के बटन्स, उसी के ठीक नीचे पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो Smart 4 Plus में कुछ नहीं दिया गया, प्लेन डिज़ाइन है। Redmi के 9 Prime में आपको I R blaster मिल जाता है नॉइस कैंसिलेशन माइक के साथ, तो इससे आपका एम आई रिमोट आराम से काम कर जाएगा। टीवी वगैरह आप Redmi के 9 Prime से चला सकते हैं, ये इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। अब दोस्तों Infinix के अंदर आपको 8000 में मिलती है तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज और Redmi के 9 Prime आपको 10000 में दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज में फ़र्क है क्योंकि कीमत में फ़र्क है 2000 का। चौंसठ जी बी में से आपको Redmi के अंदर मिलती है पचास जी बी के आसपास मेमोरी फ्री और Infinix के अंदर आपको मिलती है बत्तीस जी बी में से चौबीस जी बी के आसपास। तो दोस्तों इतनी इंटरनल स्टोरेज आपको फ्री दी गई है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर अच्छी चीज़ ये है, एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉइड 10, ये खूबी आपको दोनों में दी गई है। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ आप देख सकते हैं प्रॉपर और बड़ी मिल जाती है Infinix के अंदर, Redmi में थोड़ी छोटी दी गई हैं।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो Redmi 9 Prime में आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार बीस एम एच की। इस मोबाइल के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स के अंदर आपको बैटरी दी गई है छः हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये मोबाइल भी काफ़ी बढ़िया है और ज़्यादा बेटर है इन्फिनिक्स का स्मार्ट 4 प्लस, क्योंकि इसकी कीमत भी 2000 कम है और इसके अंदर आपको बैटरी और ज़्यादा अच्छी दी गई है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो इन्फिनिक्स के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का ए ट्वेंटी फाइव प्रोसेसर और Redmi 9 Prime में आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर। अब देखिए, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ है, तो प्रोसेसर के अंदर कोई कंपटीशन नहीं है। रेडमी का 9 प्राइम ज़्यादा बेटर है, इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत अच्छा दिया गया है। जैसे आपको बहुत ज़्यादा गेमिंग वगैरह पसंद है, आपको गेम खेलना पसंद है, तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बेटर मिल जाता है रेडमी का 9 प्राइम। हैवी यूज़ के अंदर इसमें आपको कम प्रॉब्लम होगी। लेकिन दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, जैसे आप व्हाट्सएप यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं, आपको गेमिंग वगैरह नहीं करनी, तो इन्फिनिक्स के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी नॉर्मल यूज़ के अंदर। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको इन्फिनिक्स पर ज़्यादा भरोसा है या फिर रेडमी पे। इसके बाद जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए, अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, आपको बैटरी बहुत अच्छी चाहिए तो आप कम कीमत में इन्फिनिक्स का स्मार्ट 4 प्लस खरीदिएगा। यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसकी कीमत भी कम है और बैटरी भी बहुत अच्छी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो डिस्प्ले के अंदर अगर आपके लिए साइज़ मैटर करता है तो आप दोस्तों इन्फिनिक्स का स्मार्ट 4 प्लस खरीदिएगा, इसकी कीमत भी कम है और डिस्प्ले का साइज़ भी बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है। रेडमी से भी और ज़्यादा बड़ा मिल जाता है इसके अंदर आपको डिस्प्ले साइज़, और डिस्प्ले की ब्राइटनेस कलर्स भी आपको रेडमी के 9 प्राइम की तरह दिए गए हैं। बस फुल एच डी प्लस होने का फ़र्क है, क्योंकि 8000 की रेंज में तो आपको सभी मोबाइल्स में एच डी प्लस ही डिस्प्ले मिलती है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो मुझे डिस्प्ले में इन्फिनिक्स का स्मार्ट 4 प्लस ज़्यादा पसंद आया, कीमत भी कम है और डिस्प्ले साइज़ भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर तो आप Redmi 9 Prime ही खरीदिएगा, इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत अच्छा दिया गया है, बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ के अंदर इसमें आपको ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस मिलेगी। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरा भी आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है Redmi 9 Prime में। अच्छे कैमरे के लिए आप Redmi 9 Prime खरीदिएगा। डिज़ाइन आपके ऊपर मैटर करता है दोस्तों, आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है। डिज़ाइन में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह बहुत अच्छे हैं, लेकिन डिज़ाइन के अलावा इन्फिनिक्स में दो खूबियाँ बहुत अच्छी हैं। एक तो बहुत अच्छी बैटरी, दूसरा काफ़ी अच्छी डिस्प्ले। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के 9 प्राइम में आपको दो खूबियाँ बहुत अच्छी मिलती हैं, एक तो बहुत अच्छा कैमरा और दूसरा बहुत बढ़िया प्रोसेसर। अब आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसकी खूबियाँ ज़्यादा पसंद आई, कम कीमत में इन्फिनिक्स ज़्यादा अच्छा लगा या फिर ज़्यादा कीमत में रेडमी का 9 प्राइम। ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।